एक कहानी से शुरुआत करता हूँ आज। तो एक बार दूर कहीं पे एक राजा होते हैं और एक सन्यासी आते हैं उन राजा के पास और उनको अप्रोच करते हैं और राजा उनका बड़ा आदर मान करते हैं, सम्मान करते हैं उनका, और कई सारे टॉपिक्स पे राजा उन सन्यासी से डिस्कस करते हैं और जो भी उनकी दुविधाएं होती हैं मन की वो उनके साथ विचार विमर्श करते हैं और सन्यासी जो होते हैं उनको उसका रास्ता दिखाते हैं कि किस तरीके से आपको कंडक्ट करना चाहिए अपने आप को, आपकी डेली एक्टिविटीज़ किस तरीके से आपको प्रजा का ध्यान रखना चाहिए और जो भी उनके कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उनका सॉल्यूशन देते हैं। तो राजा इसके बाद बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाते हैं सन्यासी जी से और भोजन के बाद जब सन्यासी जी लौटने लगते हैं तो राजा से कहते हैं कि आप मुझे उपहार में क्या देंगे? तो राजा कहते हैं कि ये है मेरा खजाना, खजाने की चाबी दे देते हैं सन्यासी को और वो कहते हैं कि जो भी आपको चाहिए आप इसमें से ले लीजिए। तो सन्यासी कहते हैं नहीं, ये तुम्हारा नहीं है, ये प्रजा का है, तुम इसके रखवाले हो सिर्फ, तो इसमें से मैं कुछ नहीं ले सकता। तो राजा कहते हैं सन्यासी से कि आप मेरा महल ले लीजिए। सन्यासी कहते हैं नहीं, ये भी प्रजा का है, ये मैं नहीं ले सकता, यहाँ पे तुम रहते ज़रूर हो लेकिन ये भी लोगों का ही है। तो फिर राजा को कुछ समझ नहीं आता, वो अपना हथियार सन्यासी के सामने डाल देते हैं और वो कहते हैं कि फिर आप ही इस दुविधा का निवारण कीजिए कि मैं क्या करूं, ऐसा क्या उपहार दे सकता हूं मैं आपको। तो सन्यासी राजा से कहते हैं कि हे राजन, हो सके तो अपना अहंकार मुझे दे दो। अहंकार यानी ईगो। तो ये सुन के राजा को बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्रसन्न होता है राजा और एक फिर से जाते जाते सन्यासी उनको एक चीज़ सिखा देते हैं कि अपना अहंकार जो है उसको छोड़ना है और फिर अहंकार छोड़ के वो प्रजा की सेवा में लग जाते हैं। तो इस छोटी सी एक कहानी से हमको ये सीख मिलती है कि जो अहंकार होता है, जो ईगो होता है, वो किसी भी सभ्य समाज का पतन का कारण बन सकता है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई मशीनरी, कोई भी एस्टेब्लिशमेंट है, कुछ लोगों के ईगो के कारण उसका पतन निश्चित है। और यही हम देख रहे हैं हमारे indian football में आज की तारीख। अगर हम बात करें जो टिफ चल रही है PT Usha और Kalyan Chaubey के बीच में, तो ये क्यों चल रही है, क्या हो रहा है, क्यों मतलब PT Usha नहीं नाम देना चाह रही है। अगर हम एक लेटेस्ट स्टेटमेंट देखें जो PT Usha ने दिया है, तो उसमें वो कहती हैं कि by aligning our selection criteria with the government of India's guidelines, we aim to showcase a contingent that embodies the true spirit of sportsmanship and dedication. यानी इसका मतलब ये है कि indian football जो है वो ट्रू स्पिरिट ऑफ स्पोर्ट्समैनशिप या डेडिकेशन नहीं दिखा रही है। अभी जो फैंस का एक टर्नआउट हो रहा है indian football के गेम्स में, जो बातें करी जा रही है indian football के बारे में, वो स्पिरिट और डेडिकेशन नहीं दिखा रहा है फैंस का और प्लेयर्स का फैंस के प्रति। फिर उसके बाद जो हमने तीन ट्रॉफीज जीती इंटरनेशनल लेवल पे, वो अगर नहीं दिखा रहा है डेडिकेशन प्लेयर्स का, तो क्या चीज़ है हमको करने की ज़रूरत जो अलाउ करेगी आपको कि हमारी टीम को भेज दीजिए asian games में। तो देखिए ये क्या है, पूरा ईगो का खेल है। इसमें Kalyan Chaubey की इंसिस्टेंस जो है स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री को बार बार जो वो बोल रहे हैं अपनी तरफ से, वो पूरा एफर्ट कर रहे हैं कि indian football टीम को भेज दिया जाए asian games के लिए। उसके बाद igor stimac का जो लेटर है, जो डायरेक्ट उन्होंने पीएम को लिखा है, वो जो है वो पसंद नहीं आ रहा है PT Usha को। उन्होंने अपने ईगो पे ले लिया है कि मुझे कैसे बाईपास कर दिया, हम तो भाई प्रेसिडेंट है, आईओए। और इसमें आप कह सकते हैं कि वन अप शिप करने की लड़ाई है between Kalyan Chaubey and PT Usha, क्योंकि यहाँ पर kalyan chaubey तो चाहते हैं as the president of aiff की indian football टीम को भेजा जाए। PT Usha क्योंकि अब उनको क्या है कि कुछ आदेश मिले हुए हैं गवर्नमेंट से और मिनिस्ट्री से मिले हुए हैं, तो वो विलन नहीं बनना चाहती अकेली कि नहीं मैं, ऐसा नहीं है कि मैं ही मना कर रही हूँ, ऐसा नहीं है कि मेरी वजह से नहीं जा रही है टीम, इट्स जस्ट दैट कि मुझे तो ऑर्डर्स मिले हुए हैं ऊपर से और हमने ये कलेक्टिवली डिसाइड किया है कि अगर आप टॉप एट में नहीं हैं अपने रिस्पेक्टिव टीम इवेंट में तो आपको जाने नहीं दिया जाएगा। अगर आप टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ेंगे आज का तो उसमें एक बहुत ही बढ़िया आर्टिकल आया है, तो वहाँ पर एक चीज़ मेंशन की गई है, एक सोर्स जो है उन्होंने ये बताया है कि Usha is Usha, at some level she would not like to be seen as a puppet alone. तो ये एक चीज़ है कि kalyan chaubey अगर कन्विंस कर लेते हैं मिनिस्ट्री को तो मिनिस्ट्री फिर बोलेगी आईओए को नहीं अब टीम को भेज दो, तो फिर PT Usha टीम को भेज देंगी। तो एज अ पपेट हो जाएगा कि पहले मिनिस्ट्री ने बोला कि आप नहीं भेज सकते, अब मिनिस्ट्री बोल रही है आप भेज दो, तो मैं भेजने के लिए तैयार हूँ। तो मेरा इसमें से कहाँ गया, तो ईगो पे आ गई है बात पूरी कि नहीं मैंने एक बार जो बोल दिया कि टीम नहीं जाएगी तो नहीं जाएगी, भाड़ में जाए indian football, भाड़ में जाए टीम का डेवलपमेंट, भाड़ में जाए एक्सपोजर, किसी भी तरीके की हमको कोई भी जो है इसमें सुनना ही नहीं है, कोई सुनवाई नहीं करनी है, हमें तो उन लोगों को भेजना है जो शॉर्ट शॉर्ट कंफर्म है कि मेडल लेके ही आएंगे। यार <laughs> मतलब कितनी अजीब बात है। अब एक और न्यूज़ आ रही है कि वाटर पोलो की टीम भी डिमांड कर रही है कि उनको भी भेजा जाए asian games के लिए। फिर उसके बाद एक खतरा मंडरा रहा है टीम्स पे, जैसे बास्केटबॉल, हैंडबॉल, कि इनको नहीं भेजा जाएगा बिकॉज ये भी वो टॉप एट वाला क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करते हैं। तो सीधी सी बात है यहाँ पर देखिए, अ, मैं एज अ इंडियन बात करूँगा, मैं यहाँ पे एज अ सिर्फ फुटबॉल फ़ैन बात नहीं करूँगा। मुझे जो भी स्पोर्ट में इंडिया अच्छा करता है मुझे अच्छा लगता है, और सिर्फ इसलिए नहीं भेज रहे क्योंकि हम उस लेवल पे नहीं है, तो ये तो बात मेरे समझ के परे है बिल्कुल। अब ये तो वही बात हो गई कि एक बच्चा है जो बार बार एग्ज़ाम में फ़ेल हुआ जा रहा है, अगर उसको पास होना है तो उसका तरीका ये है कि उसको एक अच्छी कोचिंग में भेजा जाए जहाँ पे और अच्छे बच्चे पढ़ रहे हैं, जो पढ़ाई में ऑलरेडी अच्छे बच्चे हैं, उनके साथ वो बैठ के सीखेगा, अच्छे टीचर्स होंगे वहाँ पे, उसको थोड़ा सा एक्सपोजर मिलेगा उन बच्चों के साथ और फिर वो अपना लेवल बेहतर कर सकता है पढ़ाई में। लेकिन अगर आप वो बच्चे को अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे तो वो अपनी पढ़ाई में बेहतर कैसे करेगा। सेम केस हमारे स्पोर्ट्स के साथ है, अगर हम इनको अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे, हाँ I know कई सारे इसमें कंस्ट्रेंट्स है, बजट्स हैं, सारी चीज़ें हैं, तो लेकिन आपको फिर उसके अराउंड एक वे भी तो फाइंड करना पड़ेगा ना। आप नहीं चाहते हैं क्या कि स्पोर्ट डेवलप हो? चलिए मैं समझ गया कि इंडिया में बहुत ज़्यादा नीश है बास्केटबॉल, हैंडबॉल, वाटर पोलो वगैरह, and I completely respect those sports also, क्योंकि वहाँ पे भी कुछ लोग होंगे जो अपना हार्ट एंड सोल दिए होंगे कंट्री के लिए और इन स्पोर्ट्स में आगे बढ़ने के लिए। लेकिन अगर मैं एक बार फुटबॉल की बात करूँ तो football is not a niche sport, it's a mainstream sport, world का सबसे बड़ा स्पोर्ट है। और अगर आपको फुटबॉल में अच्छा करना है तो आपको रैंकिंग की जगह हमारी रिसेंट परफॉर्मेंसेस देखनी होंगी। तो फुटबॉल को अभी तो प्रायोरिटी देनी पड़ेगी because our football is on a rise. तो ये पूरा खेल इन फाइटिंग का है, जो एक ईगो क्लैश हो रहा है kalyan chaubey और PT Usha, उसके चक्कर में indian football है वो ही सफर कर रहा है। और सफर कोई नहीं करता, एट the end players करते हैं, फैंस करते हैं, और हम जो है बाहर से देखते रहते हैं कि क्या चल रहा है। हमारे लिए जो सीमिंगली सिंपल चीज़ होती है इन क्लैशेस की वजह से, इन फाइटिंग की वजह से कॉम्प्लिकेट कर दी जाती है। अब ये हुआ, ये रूल कहाँ से आया? ये टॉप एट वाला जो रूल है कि आपको टॉप एट में होना है, ये आया कहाँ से है? तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के फॉर्मर प्रेसिडेंट नरेंद्र बत्रा ने ये रूल लागू किया था और पिछले asian games में भी हमारी फुटबॉल टीम को नहीं भेजा गया था। जकार्ता में जो हुए थे 2018 में जो asian games हुए थे उसमें भी हमारी फुटबॉल टीम को नहीं भेजा गया था, गिवन the same reason. एक जो होप की किरण ये है कि टीम का नाम तो जा चुका है, लेकिन ये कह रहे हैं कि अभी पार्टिसिपेट नहीं करने देंगे। तो 26 जुलाई को जो है लास्ट डेट है टीम्स का नाम विड्रॉ करने की, और 27 जुलाई को जो है फुटबॉल का ड्रॉ निकलेगा। तो ये कुछ उम्मीद की किरणें हैं जो हमको इस समय दिख रही हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी चल रही है बातें और जो जो हमको सुनने में आ रहा है, मुझे तो नहीं लगता है कि किसी भी तरीके की यहाँ पर हम देखेंगे डेवलपमेंट होते हुए इस केस में, या किसी भी तरीके की हमको पॉजिटिव न्यूज़ मिलेगी। हाँ, अनुराग ठाकुर और kalyan chaubey की मीटिंग हुई है, उसका क्या नतीजा निकलेगा वो भी हमको देखना पड़ेगा। एक और मज़ेदार चीज़ जो आई है इस आर्टिकल में वो ये है कि थर्सडे को 13 जुलाई को अमित शाह के घर पे मिले थे kalyan chaubey, जो कि खुद एक बीजेपी के पॉलिटिशियन है, और उसके बाद वो PT Usha के साथ, उसके बाद वो PT Usha के साथ पेरिस भी गए थे chefs de missions seminar attend करने के लिए, जो 14 से 17 जुलाई तक हुआ था पेरिस में। पेरिस ओलंपिक्स की कुछ डिस्कशन हुई थी वहाँ पे, और इसमें PT Usha के हस्बैंड भी ट्रेवल किए थे आईओए के कॉस्ट पे। तो यहाँ पे जो कॉस्ट का हवाला दिया जा रहा है उस कॉस्ट का इस तरीके से भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये सब आर्टिकल में, ये मैं मन से नहीं कह रहा हूँ। और एक और जो मजेदार चीज लिखी हुई है इस आर्टिकल में, as both spar whether or not to send the Asian football team for September's Asian Games, one making it a prestige issue while the other fighting off serious loss of face. What's even more amusing is that both are open and clear BJP appointees handpicked under the garb of introducing former sports persons into administration. तो ये <laughs> मतलब ऐसा भी नहीं है कि दोनों की पॉलिटिकल अलीजेंस अलग है, it's just that किसी एक बंदे के ईगो पे आ गई है, और जैसा मैंने कहा कि अहंकार में सब अंधे हो जाते हैं, पतन हो जाता है, तो वही पतन हमको देखने को मिल रहा है। और इस तरीके से हम कहीं पे भी वील एंड नो वेयर। और ये तो गनीमत हो कि प्रिंट मीडिया में इतना कुछ आ रहा है, बाकी आप डिजिटल मीडिया या आप चलिए Twitter पे तो हम लोग आवाज़ उठा देते हैं तो मिल जाता है, लेकिन अगर आप टीवी वगैरह देखेंगे तो न्यूज़ पे तो कुछ नहीं आ रहा है। न्यूज़ पे ना मणिपुर के बारे में कुछ दिखा रहे हैं, ना indian football के बारे में कुछ दिखा रहे हैं। अगर आप मीडिया देखेंगे ना आपको हंसी आ जाएगी, मतलब सीधी सी बात बता रहा हूँ मैं। आप टीवी चलाओगे ना आपको लगेगा कि ये क्या आ रहा है। मतलब वो एक लड़की जो पाकिस्तान से आ गई है उसके बारे में न्यूज़ बार बार चलाए जा रहे हैं, उसने क्या खाया, उसने क्या पिया, वो क्या कर रही है, उसका पति क्या कर रहा है, क्या है क्या नहीं है। ना मणिपुर के बारे में कुछ आ रहा है, ना हमारी indian football टीम के बारे में कुछ आ रहा है। इतना सब कुछ हो रहा है देश में, लेकिन जो मसालेदार चीज़ें हैं, जो एंटरटेनमेंट है, वो पूरा आपको दिखाया जा रहा है। तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारी जो ये चीज़ें हैं जो फोर फ्रंट में नहीं आ रही। और I don't know आप लोगों में से कितने लोग अखबार पढ़ते हैं या कितने लोग प्रिंट मीडिया की तरफ ध्यान देते हैं। प्रिंट मीडिया में काफ़ी कुछ आता है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके बारे में लिखी जाती हैं, लेकिन कोई देखने वाला ही नहीं है, कोई ध्यान देने वाला ही नहीं है। और इसमें तो काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। मैं आर्टिकल का जो आपको लिंक है मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आपके पास टाइम होगा तो प्लीज़ पढ़िएगा इसको। नहीं तो अगर टाइम्स ऑफ इंडिया आपके घर पे आता है तो उसमें स्पोर्ट्स सेक्शन में आपको ये न्यूज़ बड़ी आराम से मिल जाएगी टाइम स्पोर्ट में। तो ये अभी कुल मिला के जो चीज़ है वो चल रही है कि इंटरनल पावर स्ट्रगल है और इस पावर स्ट्रगल के चलते हम और आप as Indian football fan suffer कर रहे हैं और इसका कोई मतलब अभी दिख नहीं रहा है कि सॉल्यूशन होगा या नहीं होगा, because हमने देखा है कि यहाँ पे लोगों का ईगो, लोगों का जो अहंकार है और लोगों की जो एक खुद को इम्पोर्टेंस फील कराने वाली फीलिंग है वो सबसे ऊपर होती है। मतलब आप एक शादी में आओ ना, आप शादी का एग्जाम्पल लो, आप एक शादी में जाओ तो वहाँ पर आपके फूफा जी होंगे, वो किसी ना किसी बात पे नाराज़ हो ही जाएंगे। मतलब इतना बढ़िया माहौल चल रहा है, इतना सब कुछ सब एंजॉय कर रहे हैं, खाना वाना अच्छा चल रहा है, सब नाच गा रहे हैं, एक दूसरे से मिल रहे हैं। फूफा जी भाई चाय में जो है वो गरम नहीं है, नमक नहीं है पनीर की सब्जी में, ये किस तरीके की दाल बनाई है तुमने। मतलब एक बंदा होता है ना जो मूड ख़राब कर देता है पूरी शादी का, जो सिंगल हैंडेडली सब माहौल ख़राब कर देता है। तो वो ये चीज़ होने की कोशिश की जा रही है। तो I am pretty sure कि ना इन लोगों ने देखा है अभी indian football में क्या होता है, और जो ये पत्थर की लकीर बना दी है ये टॉप एट वाला रूल, इससे कुछ नहीं हो रहा। हम ना मतलब पिछड़ ही रहे हैं। और ये जो ये रूल बना दिए जाते हैं ना बिना लॉजिक के, और प्रेजेंट सिचुएशन को नहीं देखा जाता, कंटेक्स्ट को नहीं देखा जाता, ये हमारे लिए एक रोड़ा ही बनते रहेंगे राह का। और जितना मर्जी हमारे प्लेयर्स अच्छा कर लें, जितना मर्जी aiff कुछ अच्छा करने की अब कोशिश कर रही है, नई रिजीम आई है, इसके अंदर कुछ पॉजिटिव साइंस दिख रहे हैं। अब ये टॉप एट टॉप एट कर रहे हैं। अगर टारगेट 2026 देखें आप विजन 2047 में, तो उसमें तो टारगेट में है कि टॉप 10 एशियन टीम्स में आना है, तो टॉप 8 में तो हम तब भी नहीं आएंगे। तो फिर आप तो 2026 asian games में भी नहीं भेजोगे इंडिया को, फिर तो हम 3 asian games लगातार मिस कर देंगे। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? और टॉप 8 टीम्स में आना कोई आसान बात तो है नहीं। और टॉप 8 टीम्स में हम आएंगे कब? जब हम अपने से बेहतर अपोजिशन से खेलेंगे। अगर हम अपने से नीचे रैंक के ऑपोजिशन से खेल के आप एक्सपेक्ट करते हो कि हम फिर टॉप 8 ऑपोजिशन के अगेंस्ट खेले और उनको हरा दे जाके, लेकिन मैं इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ हमारी टीम में, जो हमने मोमेंटम पकड़ा हुआ है, कि अगर इनको सही एक्सपोजर मिलता है, वो अगेन igor stimac ने जैसे कहा कि अगर एक कैम्प दे दो हमको, हमको साथ में ट्रेन करने का मौका दे दो, तो हम आपको अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो प्रोड्यूस करके दे सकते हैं। लेकिन अगेन फिर से जो है वो हम सुनेंगे थोड़ी, हम तो अपने वेस्टेड इंटरेस्ट की तरफ ही झुकेंगे। हमको ये देखना है कि किस तरीके से हम जो है indian football को रोकें, क्योंकि एक जो मिला हुआ इंस्ट्रक्शन उसको हम कैसे उल्लंघन करेंगे, और अगर उसको ओवर रूल कर दिया मैंने उनके बोलने पे, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के बोलने पे अगर मैंने उसको ओवरटर्न कर दिया, तो मैं तो पपेट के जैसे लगूंगी ना, तो मेरा इसमें कहाँ से आया है पूरा। तो फालतू है बहुत और देख के दुखी होता है। अब क्या कर सकते हैं इस पर आप और मैंने जितनी आवाज़ उठानी थी, जितनी हम उठा रहे हैं रोज़ डेली बेसिस पे, टॉक फुटबॉल एचडी हो गया, धनराज धुर्वे हो गया, बाकी हमारे जितने कंटेंट क्रिएटर्स हैं, हम सब कोशिश कर रहे हैं कि करें, इसके बारे में बात करें, इसके बारे में आवाज़ उठाएं। Twitter पे कैंपेन्स चला दी, इंडिविजुअल वीडियोस बना दी इस चीज़ को एड्रेस करते हुए। सब लोगों ने अपने फुटबॉल फैंस जितना हो सकता है सोशल मीडिया पे बोल रहे हैं, लेकिन फैंस की तो कोई कदर नहीं है ना, आप और मेरी कोई कदर नहीं है। तो ये तो भूल ही जाना कि अगर फैंस आवाज़ उठाएंगे तो कुछ होगा, सीधी सी बात है। वो तो अच्छी बात है कि थोड़ी बहुत बात हो रही है इसके बारे में, वरना 2018 में तो I don't know कि आप लोगों को पता भी होगा कि हमारी टीम गई नहीं थी इस कारण की वजह से। तो एटलीस्ट उस लिहाज से तो सिचुएशन बेटर हो गई है एंड I hope ये बेटर होती ही रहेगी और हम इसको छोड़ेंगे नहीं indian football के बारे में बात करना। लेकिन this is not acceptable ये जो हो रहा है, and this is because of ego of a few people. कुछ लोगों के अहंकार की वजह से हमारा फुटबॉल सफ़र कर रहा है, हम एज फुटबॉल फैन सफ़र कर रहे हैं। बहुत बहुत अनफॉर्चुनेट है। क्या राय है आपकी? Please do let me know in the comment section. I am very disappointed. Still hope है कि अगर टीम चली जाए तो बहुत अच्छा हो। जो अनुराग ठाकुर और Kalyan Chaubey की मीटिंग हुई है उसका कुछ पॉजिटिव रिजल्ट निकले। और मान लीजिए कि अगर नहीं निकलता है पॉजिटिव रिजल्ट तो क्या मतलब यहाँ पे क्या स्टैंडिंग है indian football की, indian football को किस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है, ये एक आपको सोचने वाली बात है। तो ये देखना आपकी क्या होता है। तो रखते हैं खबर पे नज़र and let's hope for the best. चलिए गाइस, फिर मिलते हैं आपसे, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।